श्री शिवाय नमस्त व्याम हर हर महादेव कैसे हैं आप सब देखिए आज का ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है अक्षे तृतिया का पावन दिन बहुत ही खास होता है और इसी पावन दिन पर आपको बहुत ही अच्चुक उपाय करना है मात्र एक चुटकी हल्दी से देखिए आज के इस वीडियो में हम आपको दो महा उपाय बताएंगे जो कि आपको हल्दी से करना है अक्षे तृतिया वाले दिन जो आपके जीवन से सारी समस्याओ को दूर कर देंगे आपको तुलसी जी में एक विशीश चीज डालनी है साथी साथ आपको अस्टिदल क अमल वाला उपाय आपके घर में अस्ट लक्ष्मियों का वास कराएगा यह उपाय तो सबको करना चाहिए बहुत ही खास है आपके जीवन में धनकी वृद्धी होगी आपका दुर भागी दूर होगा और आपका जीवन सोम्य हो जाएगा सरल हो जाएगा पवित्र हो जाए लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करें और भगवान शीव के यदि आप सचे भगते हैं तो चैनल को जरू सब्सक्राइब करें देखिए अक्षे तृतिया याने की आखातीज 22 अप्रेल शनिवार की दिन है इस बार अक्षे तृतिया पर 6 शूब योग बन रहा है दे श्वार्त सिद्धी योग है अमरत सिद्धी योग है ऐसे 6 दुरलब योग का निर्मान भी इस पावन तीति पर हो रहा है देखिए वेशाक के शुक्ल पक्ष की तृतिया तीति यानि कि अक्षे तृतिया आखाती जिसे कहते हैं अक्षे का जो शब्द होता है जिसका कभी शैना हो जो शाश्वत हो जो स्थीर हो जो स्वयम ही भगवान का रूप हो ऐसी महातीति पर जिस पर आपको कभी भी ऐसा कहते हैं ना कि स्वयम सिद्ध महरत बताया जाता है आपको कोई भी मांगलिक कारे करना हो विवा करना हो ग्रह प्रविश करना हो व्यापार में व्या तो देखे आज के इस वीडियों में हम आपको दो उपाय बताने वाले हैं ये दोनों उपाय बिल्कुल ध्यान से समझना पहला उपाय बहुत ही आसान सा उपाय है देखे अक्षय तेतिया पर आपको क्या करना है एक स्चील के लोटे के अंदर दो चंबच कच्चा दूद मिल देना है ओम नमो भगवते वासु देवाय का जाप करते हुए जाप करने के बाद साथ बार सेवन टाइम्स आपको तुल्सी जी की परिक्रमा करनी है यदि परिक्रमा करने की जगा नहीं है आपके घर पर तो आप जहां पर खड़े हैं वहीं पर आप घुम जाएं साथ बा देखो आज के दिन तुल्सी जी का उपाय तुल्सी जी का पूजन क्यों देखें वेशाक का महिना भगवान विश्नु को समर्पित होता है और ये तीथी भी भगवान विश्नु को समर्पित होती है और भगवान विश्नु को प्रिय है तुल्सी जी इसलिए हम तुल्सी के यहाँ पर यह उपाय कर रहे हैं, बहुत ही खासी उपाय है, आपको यह उपाय जरूर करना चीए, अब आपको क्या करना है, आपको 108 चावल के दाने लेना है, अब देखो 108 चावल के दाने आप लेंगे, तो उन वो सफेज चावल के दाने आपको नहीं चड़ाना है, आप आपको उसके अंदर एक चुटके हल्दी, गीली हल्दी मिला करके उन चावलों को आपको रंग लेना है, उन चावलों को आपको पीला कर लेना है, अब देखो, आप हल्दी से भी पीला कर सकते हैं, अगर आपके यहाँ पर केसर है, तो केसर से करते हैं, तो सर्वोतों होता है केसर से करना, हल्दी से करना, आपको क्या करना है? चावल जो 108 दाने लेंगे, ध्यान लखना कहीं से भी खंडित नहीं होना चीए अब एक एक चावल का दाना, आपको इस अक्षेत रितिया की पावन दिन पर आपको इदम अक्षेतम ओम महा लक्षमे नमहा इस मंतर का जाप करना और एक चावल का दाना आपको अर्पित कर देना है इस प्रकार से आपको 108 चावल के दाना महा लक्षमी के नाम से आपको अर्पित करते जाना है आपके जीवन में किसी भी प्रकार की धन की समस्या है वो सब दूर हो जाएगी इस अक्षत की दाने से देखे कहते हैं न कि अक्षत रित्या पर दो चीजों का उपाय सबी को करना चीए एक हो गया चांवल एक हो गई हल्दी तो चांवल और हल्दी के यह उपाय आपको जरूर करना है देखो यह हो गया पहला उपाय अब दूसरा उपाय बहुत ही खास उपाय है हर घर में यह उपाय होना चीए जिस भी घर में यह उपाय होता है इस वहाँ पर अश्ट लक्ष्म्यो का वास निश्चित ही होते है एक उपाय मातर हल्दी से आपको करना है अश्च डल कमल वाला यह वीशेश उपाय है बहुत ही पवित्र दिन है देखे पिछले साल भी अश्च डल कमल वाला उपाय हमने आपको बताय था बहुत ही खास यह उपाय है, आखा तीज के दिन ही यह उपाय करना चाहिए, धन, वेबव, एश्वर्य किर्ती की प्राप्ति के लिए, के लिए यह उपाय करते हैं, धन जो है वो खीचा चलाता है, देखे विश्णु पुरान के अंदर, महालक्ष्मी स्वयम कहती है कि मैं अ आपको उनके सामने एक लाल रंग का कपड़ा बिचाना है, ठीक है, आपको क्या करना है, हल्दी लेना है, एक चुटकी हल्दी लेना है, उसके अंदर या तो गंगा जल मिला दें, या तो आप शुद्ध जल मिला दें, या तो आप गुलाब जल मिला दें, आपको इन तीन आपको इस प्रकार से कोने बना देना है, ठीक है, इस प्रकार से, वीडियो के अंदर बताने का प्रयास कर रहा हूँ, इस प्रकार से ये अस्टेदल कमल हो गया है, ये आप दिखेंगे ना, तो आट बक से इसके अंदर बन चुके हैं, पीछ में जो सेंटर पॉइंट है, यह महाँ पर माता अलक्षमी को प्रसंद करने के लिए। है साथ में आपको चावल की डेरी रखना है, और उसके उपपर आपको लम्बी बाती का लगाना है। उसके अंदर आक चुट्के हल्दे डाल दे那 इसलिए लंबी बाति का उप्योग क्या है अस्ट लक्ष्मिय को हमको प्रसंद करना है यानि कि दीवी को हमको प्रसंद करना है ठीक है इस प्रकार से आपने ये कर लिया अब आपको दीपक आपने प्रजुलेट कर लिया अब आपको क्या करना है महालक्ष्मी के मंत्रों का ज जबते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है यदि आपको कोई और मंत्रा आता है बड़ा मंत्रा आता है वो भी आप जब कर सकते हैं अब आपको लक्ष्मी चालीसा का पार्ट करना है विश्णु चालीसा का पार्ट करना है विश्णु सहस्त्र नाम का अगर आप पार्ट कर सकत तो बहुत ही अच्छी बाते अस्ट लक्ष्मी स्तोत्र का आपको श्रवन करना है अपके कानों में वो स्तोत्र जाना चाहिए आप जब ये स्तोत्र सुनेंगे तब आप हो सके तो अस्ट दल कमल को निहारना ये अस्ट दल कमल अस्ट लक्ष्मियों का वास कराता है इस प्रका से आपको हल्दी लेना है और आपको आपके घर के मंदीर में दीवार पर पूर्व की दिशा के तरफ आपको दीवार पर ये अश्चे दल कमल एकुर बनाना है यानि कि दो आपने लाल कपड़े में बनाये थे और एक आप दीवार पर बना रहे हैं आपके घर के मंदीर में ठ जब यह उपाय करेंगे आपके घर के मुख्य द्वार खुले होने चीए ठीके बंद घर में यह उपाय मत करना क्योंकि इसका कोई फायदा नहीं होने वाला है देविक शक्ति आपके घर में प्रवेश करेगी तो वह मुख्य द्वार से ही करेगी या तो आपकी घर की गेलरी आप गेट खोल देना आपकी छत का गेट खोल देना कहीं से भी देविक शक्ति वहीं से ही प्रविश करती है तो आप क्या करना इस प्रकार से खोल करके आप ये उपाय करना अगले दिन बहुत द्यांचे समझना ये अश्चे दल कमल इतना खास है कि आप जब रोज दीपक ल खोल दा गणा अश्चे लक्ष्मिव का वास होना बहुत जरूरी है गर में तो यह आखा तीज का पावं दिन है तो आपको ये उपाय करना और इस अश्चेदल कमल जो आपने पीले रंग से हल्दी से बनाए है वो पूरे जो हल्दी जो है वो जल के अंदर निकल जानी अची है और उसके बाद लाल कपड़ा आपको सुखा देना है उसके बाद अश्चेदल कमल का यह जो जल है इसका छिटकाव पूरे घर में कर दे करना है देखे यह जो उपाय हमने आपको बताया है अगर आपको समझ में ना आए तो एक बार और सुन लेना गलती नहीं करना है पोटली आपको अगले दिन या तो उसके अगले दिन कभी भी आप रख सकते हैं लेकिन जब भी रखेंगे संध्या काल के समय कर रखेंगे श्री शीवाय नमस्त भ्यम हर हर महादेव